घमंडी मेंढक और बैल की कहानी। जंगल के एक तालाब में बहुत ही ज़्यादा मेढक रहा करते थे। उस तालाब में मछलियों की तादाद कम थी। मेंढकों का आकार अलग अलग था। कुछ बहुत ही पतले थे, कुछ मोटे, छोटे और कुछ ज़्यादा ही बड़े। पतले मेढक लंबी छलांग लगाकर चट्टानों के ऊपर तक बैठ जाते। छोटे मेढक छुपने में माहिर थे। बड़े मेढक मुश्किल से छलांग लगाया करते और थोड़े आलसी हुआ करते थे। उन सब में एक बड़ा सा मेढक भी था, वह अच्छा तंदुरुस्त मेढक था, उसका नाम मकाला था। मकाला अपने शरीर को लेकर बहुत ही ज़्यादा घमंडी था। उसे अपने शरीर पर बहुत ही ज़्यादा नाज था। सारे मेढक बस यही जानते थे कि उन सब में सबसे ज़्यादा बड़ा और तंदुरुस्त मकाला ही है। उन्होंने मकाला से बड़ा किसी को भी नहीं देखा था। मकाला दिन भर बैठकर बहुत सारे कीड़े मकोड़े और मक्खियों को खाया करता। मकाला के चार छोटे छोटे बच्चे भी थे जो अन्य बच्चों के साथ खेला करते। एक दिन बच्चों ने मिलकर सोचा कि वे सब मिलकर इस तालाब से निकलकर कहीं और जाएंगे। उन्होंने वैसा ही किया। सब निकलकर पास में भ्रमण करने लगे। चलते चलते उन्हें एक छोटा सा तालाब दिखाई दिया। उस तालाब का पानी बहुत ही साफ था और उन सब ने उस तालाब में डुबकी लगाई। वो सब एक दूसरे के साथ खेल रहे थे। वहां वे खूब मजे कर रहे थे। तभी अचानक आसपास की चीजें हिलने लगी। एक भयानक आवाज़ उनकी ओर आ रहा था, जिसकी वजह से वे सारे के सारे बच्चे डर गए और उस छोटे से तालाब से निकलकर पत्थरों के पीछे छुप गए। लेकिन उनमें से एक छोटा मेढक वहां से नहीं निकल पाया। वो फिसलकर उसी तालाब में गिर गया। तभी उस तालाब में बड़ा सा बैल आया। उस बैल को आता देख वह बच्चा रोने लगा और उससे कहने लगा, रुको रुको, मुझे मत मारो, मुझे माफ कर दो, मैं तो बस ये खेलने आया था, मुझे मत मारो। उस बैल ने छोटे मेढक की बात सुनी और उसे कहा, मैं तुम्हें क्यों मारूंगा? मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, मैं तो यहाँ पानी पीने आया और मैं मेंढकों को नहीं खाता। मेढक नहीं खाते तो फिर तुम क्या खाते हो? उस बच्चे से बेल से पूछा। मैं घास खाता हूँ, पेड़ों की पत्तियों को खाता हूँ, लेकिन मेढक को मैं नहीं खाता, इसलिए तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। बैल ने बच्चे को जवाब दिया। बाकी मेढक बच्चे पत्थर के पीछे छुपकर इन सब चीज़ों को देख रहे थे। जैसे ही बैल ने सबसे कहा कि वो मेढक नहीं खाता तो वह सारे बच्चे निकलकर उसके सामने आ गए। उन सबने बैल के बारे में पूछा, तुम मेढक नहीं खाते, ये तो अच्छी बात है। अच्छा बताओ, तुम्हारा शरीर इतना बड़ा कैसे हो गया? हमारा शरीर तो छोटा छोटा है, लेकिन तुम बहुत ज़्यादा बड़े हो। हमारे यहाँ मकाला नाम का एक मेढक है जो हम सबसे बड़ा है।
लेकिन उसका आकार तुम्हारे आकार का आधा भी नहीं है। ये बात सुनकर बैल हंसने लगा, हा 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 हा, तुम मुझे देखकर सोच रहे हो कि मैं सबसे बड़ा हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। मुझसे भी बड़े बड़े जीव जानवर यहाँ मौजूद है। बैल ने उन बच्चों को ढेर सारी बातें बताई और वह सारे के सारे उस बैल की बातें सुनकर चकित थे। बैल ने बच्चों को हाथी के बारे में बताया। पूरी बात होते होते रात हो चली थी, इसलिए बैल और मेढक सब अपने अपने घर वापस लौट गए। बच्चों ने सारी बातें मकाला को बताई। मकाला ये सुनकर यह बात मानने को तैयार नहीं था कि उससे बड़ा भी कोई हो सकता है, लेकिन उसके बाकी दोस्त ये जानते थे कि बाहर की दुनिया में और भी बड़े बड़े जीव जानवर रहते हैं। मकाला खुद को बड़ा बताने के लिए अपने शरीर में हवा भरना शुरू किया। हवा भरते ही उसने सबसे पूछा, बताओ कौन सबसे बड़ा है? सबने उसे समझाने की कोशिश की कि ऐसा करने से कुछ भी नहीं होगा। मकाला ने और सांस भरी जिससे कि उसका शरीर और थोड़ा सा फूल गया। उसने फिर से वही सवाल पूछा, बताओ सबसे बड़ा कौन है? सबने उसे समझाने की कोशिश की कि ऐसा करने से वह खुद को नुकसान पहुंचा रहा है, लेकिन मकाला सुनने को तैयार ही नहीं था। उसने फिर से अपने शरीर में हवा भरी, इससे उसका शरीर पूरी तरीके से फूल चुका था। उसकी आंखें लगभग लगभग बाहर आ चुकी थी और वह बहुत लाल हो चुका था। सबने उसे बार बार समझाया, मत करो ऐसा, इससे तुम्हें नुकसान हो सकता है। लेकिन मकाना बिल्कुल भी नहीं सुना उसने और सांस भरा। फिर कुछ देर बाद उसका शरीर गुब्बारे की तरह फूट गया और वह मर गया।